Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका हरियाणा एसआई का 26 सितंबर 2021 को प्रथम पाली में एग्जाम हुआ है, उन्हीं क्वेश्चन पेपर पर डिस्कस करेंगे, इनमें कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा आप लोग। सो गाइस, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि शैवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है। तो शैवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को कहा जाता है फाइकोलॉजी। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, फोट्रॉन एच युकावा। तीसरा क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य कर्मचारी चयन आयोग का प्रावधान है? अनुच्छेद 315, ऑप्शन ए is right. इनमें से कौन हरियाणा से राज्यसभा का सदस्य नहीं है? दुष्यंत गौतम, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन, इंग्लैंड केवल चुनावों के दिनों में स्वतंत्र होता है, यह कथन किसका है? रूसो का, ऑप्शन ए is right. प्रत्यक्ष लोकतंत्र की ढाल किसे कहा जाता है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र की ढाल रिकॉल को कहा जाता है। हरियाणा के किस जिले में विधायक पद आरक्षित जाति के लिए आरक्षित नहीं है? ऑप्शन डी जो है आपका इनमें से सभी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित स्थानों में से हरियाणा में सबसे बड़ी अनाज मंडी कहां पर स्थित है? ऑप्शन डी जो है आपका लाडवा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, गेहूं की फसल को बोते समय कितना तापमान होना चाहिए? 21 डिग्री सेल्सियस से 22 डिग्री सेल्सियस तक। ऑप्शन ए है जो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, हरियाणा कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक लिमिटेड द्वारा कौन सी योजना अमल में नहीं लाई जा रही है? संयुक्त कटाई। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा आप लोग। सो गाइस, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि शैवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है। तो शैवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को कहा जाता है फाइकोलॉजी। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, फोट्रॉन एच युकावा।
तीसरा क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य कर्मचारी चयन आयोग का प्रावधान है? अनुच्छेद 315, ऑप्शन ए इज राइट. इनमें से कौन हरियाणा से राज्यसभा का सदस्य नहीं है? दुष्यंत गौतम, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन, इंग्लैंड केवल चुनावों के दिनों में स्वतंत्र होता है, यह कथन किसका है? रूसो का, ऑप्शन ए इज राइट. प्रत्यक्ष लोकतंत्र की ढाल किसे कहा जाता है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र की ढाल रिकॉल को कहा जाता है। हरियाणा के किस जिले में विधायक पद आरक्षित जाति के लिए आरक्षित नहीं है? ऑप्शन डी जो है आपका इनमें से सभी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित स्थानों में से हरियाणा में सबसे बड़ी अनाज मंडी कहां पर स्थित है? ऑप्शन डी जो है आपका लाडवा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, गेहूं की फसल को बोते समय कितना तापमान होना चाहिए? 21 डिग्री सेल्सियस से 22 डिग्री सेल्सियस तक। ऑप्शन ए है जो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, हरियाणा कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक लिमिटेड द्वारा कौन सी योजना अमल में नहीं लाई जा रही है? संयुक्त कटाई, ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, ब्रिटिश काल के दौरान हरियाणा में पंजाब का भाग बना अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वेब पर प्रत्येक वेबसाइट या दस्तावेज की आधार इकाई एक डैश है जिसमें सूचना होती है। इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया है, यदि आप लोगों को मालूम हो तो कमेंट करके बता सकते हैं। लघुत्तम समावर्तक पूछा गया था, ऑप्शन सी जो है आपका 360, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कार्तिक सांस्कृतिक समारोह का लक्ष्य डैश को बढ़ावा देना है, मार्शल आर्ट एवं लोक कला। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, किम्बरले किस लिए प्रसिद्ध है? इस क्वेश्चन का भी आंसर नहीं मिल पाया है, यदि आप लोगों को मालूम हो तो कमेंट करके बता सकते हैं। भारतीय दंड संहिता भारत में कब लागू की गई? यह लागू की गई 1860 ईस्वी में। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत का कोई नागरिक उगांडा में हत्या कर देता है, यदि वह भारत में किसी स्थान पर जहां वह पाया जाए, क्या उसे हत्या के लिए विचारित दोषी सिद्ध किया जा सकता है? हाँ, किया जा सकता है। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 कब समाप्त की थी, कानून कब पास किया था? तो ये जो कानून है इन्होंने 6 अगस्त 2019 को पास किया था।
जब कोई अपराध किया जाता है तो कौन सी निम्नलिखित क्रिया को पुलिस अपराध की जांच में अपनाती है? ए और बी दोनों। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन है, पुलिस एक्ट निर्माण कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? श्री सोली सोराबजी। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नहीं रहा? J N Dikshit. Operation Muskaan कब शुरू की गई? तो ऑपरेशन मुस्कान जो है ये 2015 में शुरू की गई। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, वल्लथोल नारायण मेनन किस प्रकार की भारतीय नृत्य कला से प्रसिद्ध कलाकार थे? तो इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया, यदि आप लोगों को मालूम हो तो कमेंट करके बता सकते हैं। ये आपका मैथ का क्वेश्चन था, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बारह। हरियाणा के थानेसर में पाई जाने वाली भारी मिट्टी ये क्या कहलाती है? ऑप्शन बी जो है आपका नेली कहलाती है। महमूद गजनवी ने हरियाणा के थानेसर पर कब आक्रमण किया? 1014 ईस्वी में। तो ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अंधकार अनुकूलन समय डैश की कमी वाले लोगों में बढ़ जाती है, विटामिन ए। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के पंचकूला जिले में I T park ITI park कब स्थापित किया गया? 2008 में स्थापित किया गया। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया? तो ये लागू किया गया 15 जून 2005 को। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये आपका मैथ का क्वेश्चन था, आंसर मैं क्लियर कर देता हूँ। ऑप्शन बी इज राइट, 10। अब देखिएगा ये आपका जो क्वेश्चन है रीजनिंग का क्वेश्चन था, आंसर मैं क्लियर कर देता हूँ। जैसे कि यदि सफ़ेद को नीला कहा जाता नीला कहा जाता है तो मानव रक्त का रंग कैसा होता है? तो मानव का रक्त का रंग जो होता है वो लाल होता है, ठीक है। तो लाल जो है ये किस फिर नीला को लाल कहा जाता है और लाल को पीला कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पीला। 42 क्वेश्चन देखिएगा, मैथ का क्वेश्चन है, डी वाला जो ऑप्शन आएगा 26 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये भी आपका मैथ का क्वेश्चन है, 100 तक सभी विषम संख्याओं का योगफल क्या होगा? 25,000। हरियाणा में हाल ही में कौन सा वन महोत्सव मनाया गया? बहत्तरवां वन महोत्सव मनाया गया। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, इनमें से किस क्रिकेटर को राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया गया है?
ए और बी दोनों, रोहित शर्मा, विराट कोहली। हरियाणा के गठन के समय जिलों की संख्या कितनी थी? सात। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा में राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कितनी आर्द्र भूमियों को मान्यता दी गई है? दो। ऑप्शन ए is right. अगला क्वेश्चन देखिएगा, एलिफेंटा गुफा मंदिरों का नामकरण किसके समय में हुआ? राष्ट्रकूट के समय में हुआ। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य के खंडर कहां पर मिले? गुलबर्गा, हम्पी, राखीगढ़ी, बीदर। तो इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया है, यदि आप लोगों को मालूम हो तो कमेंट करके आप बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक बहादुर शाह जफर को जहां निर्वासित किया गया वह स्थान है। इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया है, यदि आप लोगों को मालूम है तो कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन, थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय भारत में कहाँ स्थापित किया गया? कलकत्ता में स्थापित किया गया। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किसने सर उपाधि वापस कर दी थी? सर की उपाधि वापस कर दी थी रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर बनी सेलुलर जेल अब किस महापुरुष के नाम पर रखा गया है? Veer Savarkar. Option A is right. Haryana में राय बहादुर खिताब से कौन सम्मानित हुआ? बंकिम चंद्र चटर्जी। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा में राय बहादुर से कौन संपन्न हुआ, कौन सम्मानित हुआ, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। देखिए 54 का ए हो जाएगा और 55 का आपका डी हो जाएगा, सर छोटू राम। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हरियाणा के ब्रह्म सबो, हरियाणा के ब्रह्म सरोवर को किस विभूति ने महासागर कहा? Option A Abul Fazl. Mohammad Ghori ने पृथ्वीराज चौहान को हरियाणा में कहाँ, किस स्थान पर हराया था? तरावड़ी में हराया था। तो ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन हरियाणा के राज्यपाल नहीं थे? महावीर प्रसाद। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 59 क्वेश्चन है, निम्न में से हरियाणा राज्य के संबंध में कौन सा कथन जो है वो सत्य है? कौन सा कथन? क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, क्या है आंसर, मैं क्लियर कर देता हूं। ऑप्शन सी जो है आपका गुलाब चंद कटारिया हरियाणा के हैं। हरियाणा राज्य की एक घटना पर घटना पर बनी फिल्म एन एन की अभिनेत्री कौन है? अनुष्का शर्मा। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के पिता के पूर्व मुख्यमंत्री रहे, उनका क्या नाम था? ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया है, यदि आप लोगों को मालूम हो तो कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत के लिए विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप 2021 है कि 2022 है? स्वर्ण पदक किसने जीता, 2020 है या 2021 है? प्रिया मलिक, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिद्धू का पूरा नाम क्या है? बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिद्धू का पूरा नाम पुसली वेंकट सिद्धू, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, खेला होबे शब्द किस राज्य के चुनाव में प्रसिद्ध हुआ? पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आकाशवाणी के निर्देशक 2021 कौन हैं? ये क्वेश्चन में पूछा गया था, तो इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया। यदि आप लोगों को मालूम तो कमेंट करके बता सकते हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी हैं, या यहाँ खदरी से क्या अभिप्राय है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गोत्र का नाम, option B is right. Haryana में गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? श्रवण कुमार गर्ग, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय किस क्रम में हैं? अठारहवें, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। उत्तराखंड राज्य में कौन ऐसे मंत्री हैं जिनका संबंध हरियाणा से है? अब देखिए इस क्वेश्चन का भी आंसर नहीं मिल पाया है हमको। और सत्रहवां क्वेश्चन, हरियाणा के ऐसे कौन से सांसद हैं जिनके पिता की मृत्यु हाल ही में हुई? तो इस क्वेश्चन का भी आंसर नहीं मिल पाया है। यदि आप लोगों को मालूम तो कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के गृह मंत्री की प्रमुख विशेषता क्या है? ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, वे अविवाहित थे। इनमें से कौन भारत के गृह मंत्री नहीं रहे हैं? चरण सिंह, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत सरकार के गृह मंत्रालय का मुख्यालय क्या कहां पर है? क्या कहा जाता है, क्या है? क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है। मुख्यालय का है? नॉर्थ ब्लॉक, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऐसा ऐस, ऐसा ऐसी कौन सा नेता है जो पहले गृह मंत्री रही और बाद में देश की प्रधानमंत्री भी बनी? ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इंदिरा गांधी। इनमें से कौन हरियाणा का पुलिस अधिकारी है? सी वाला जो ऑप्शन है आपका मोहम्मद अकिल बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या है?
तो बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। कैप्रा एग्रस हिरकस, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा में कौन सा जिला विधिवत रूप से मगर पुलिस जिला है? हांसी, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हरियाणा पुलिस की भर्ती में पीएसटी आगे बताने क्या लिखा है, इसका अर्थ क्या होता है? Physical screening test, option C जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा पुलिस शिकायत प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? Navraj Sidhu, option C is right. Haryana के किस भूतपूर्व डीजीपी की मृत्यु हाल ही में हो गई? लक्ष्मण दास, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा पुलिस का मोटो क्या है? तो हरियाणा पुलिस का मोटो क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। सेवा, सुरक्षा और सहयोग, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये यहाँ से आपके हिंदी के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं कि परमेश्वर में कौन सा समास है? कर्मधार समास हो जाएगा। जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो सके उसे क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया है, यदि आप लोगों को मालूम तो कमेंट करके बता सकते हैं। मुहावरे का अर्थ बताइए। छचूंदर के सिर में चमेली का तेल, इसका अर्थ क्या होगा? अयोग्य व्यक्ति को उच्च पद मिलना, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें विशेषण क्या होगा? सी वाला जो ऑप्शन है आपका परिमाणवाचक। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कर का अर्थ नहीं है? ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। कर्म, ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो विश्वामित्र का संधि विच्छेद क्या होगा? विश्वधन अमित्र, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए इंग्लिश का क्वेश्चन है, आंसर मैं सीधे सीधे बता दे रहा हूं मैं आप लोगों को। Option C is right. 89 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्लो। 90 का आंसर तो नहीं मिला है हमको। 91 का आंसर, इसका भी आंसर नहीं मिला है। 92 का भी आंसर नहीं मिला है हमको। यदि आप लोगों को मालूम हो तो कमेंट करके आप बता सकते हैं। अब ये थोड़ा सा ये मुड़ा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग ऐसे ही देख लीजिए। हाँ, 93 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी। 94 का जो आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 95 का जो आंसर है, ये आंसर, इसका आंसर नहीं मिला है हमको। 96 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। 97 का आंसर हो जाएगा option A, sorry option A, इसका तो बी होगा लेकिन ए नहीं होगा। 98 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 98 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है।
99 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, 100 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली सारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।